आगामी लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए सपा प्रमुख akhilesh yadav बड़ा ऐलान कर चुके हैं। जी हां, जानकारी दे दें कि समाजवादी पार्टी की तरफ से बीते कल 16 लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया गया है। इस लिस्ट में देखा जाए तो संभल से शफीकुर रहमान वर्क को उतारा गया है, फिरोजाबाद से अक्षय यादव, वहीं मैनपुरी से सपा प्रमुख akhilesh yadav की पत्नी और मैनपुरी से सांसद dimple yadav हैं, एटा से देवेश शाक्य हैं, बदायूं से धर्मेंद्र यादव, खीरी से उत्कर्ष वर्मा और धौरहरा से आनंद भदौरिया, उन्नाव से अनु टंडन, लखनऊ से रविदास मेहत्रा, फर्रुखाबाद से नवल किशोर शाक्य, अकबरपुर से राजाराम पाल, बांदा से शिवशंकर सिंह पटेल, फैजाबाद से अवधेश प्रसाद, अंबेडकर नगर से लाल जी वर्मा, बस्ती से राम प्रसाद चौधरी और गोरखपुर से काजल निषाद। जहां एक तरफ akhilesh yadav ने इन तमाम दिग्गज नेताओं को आगे कर दिया है, वहीं गौर करने वाली बात ये रही है कि इसमें आजमगढ़ सीट का नाम तक नहीं है और आजमगढ़ लोकसभा सीट को लेकर अब चर्चाएं और भी तेज हो चुकी हैं। मालूम हो कि चाचा shivpal singh yadav को जिस तरह से akhilesh yadav ने जिम्मेदारियां सौंप रखी हैं, नेताजी के चले जाने के बाद दावे किए गए थे कि आजमगढ़ से shivpal singh yadav चुनाव लड़ते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन दावा तो ये तक किया गया कि akhilesh yadav कन्नौज से चुनाव लड़ेंगे या फिर वह खुद आजमगढ़ से उतरते हुए नजर आएंगे। ऐसे में अब यहां पर यह देखने वाली बात होगी कि अखिलेश खुद को आगे करेंगे या फिर चाचा shivpal singh yadav को मैदान में उतार सकते हैं। माना जा रहा है तमाम दावे के बीच यहां पर अंतिम फैसला अब तक नहीं हो पाया है आजमगढ़ सीट पर। ऐसे में akhilesh yadav और उनके चाचा shivpal singh yadav में से कोई एक ही मैदान में उतर सकता है। हालांकि अभी इस संबंध में पार्टी के नेता कुछ कहने से भी बच रहे हैं। आजमगढ़ सपा का गढ़ रहा है, यहां से वह पूरे पूर्वांचल को साधती रही है, लिहाजा इस सीट पर सूबे भर की नजर रहती है। माना जा रहा था कि पार्टी की पहली सूची में आजमगढ़ का नाम होगा, दावेदारों में mulayam singh yadav जी के परिवार का कोई सदस्य होगा, लेकिन akhilesh yadav ने हाल ही में अपने एक इंटरव्यू में कहा कि सूर्य को उत्तरायण होने दीजिए, सब कुछ साफ हो जाएगा। ऐसे में जब पहली लिस्ट जारी हुई तो लोगों की उत्सुकता बढ़ गई है, लेकिन किसी का नाम ना होने से यहां पर लेकर चर्चाएं और भी तेज हो चुकी हैं। अब देखना होगा कि akhilesh yadav shivpal singh yadav को यहां से टिकट देंगे या फिर नहीं, या फिर वह इस सीट को खुद अपने पास ही रखना पसंद करेंगे। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।